ये दो जो कनेक्टर है, ये दो कनेक्टर हमारा हो गया oscilloscope, यानी कि कोई भी वोल्टेज सिग्नल को मेजरमेंट करने के लिए। और ये जो हमारा कनेक्टर दिख रहे होंगे, इसके ज़रिए हम लोग चौदह अलग अलग सिग्नल को जनरेट करके आउटपुट ले सकता हूँ। यानी कि ये हमारा oscilloscope का भी काम करेगा और हमारा सिग्नल जनरेटर भी का भी काम करेगा। दोस्तों फाइनली हमारे LAB के अंदर आ चुका है एक Digital Oscilloscope, जो कि बहुत दिन से इसका इंतज़ार था। तो ये मैं अभी तक ओपन नहीं किया हूँ, क्योंकि आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए मैं अभी तक इसको ओपन नहीं किया हूँ। आपके सामने ही फर्स्ट टाइम इसको ओपन करूँगा। और अभी पैक जो है वो सील्ड किया हुआ है। और यहाँ पे देखिए इसका जो ब्रांड नेम है Yeapook digital oscilloscope.
दोस्तों ये जो टूल है ये टू इन वन टूल है। एक तो ये oscilloscope का भी काम करेगा, दूसरा सिग्नल जनरेटर का भी काम करेगा। तो चलिए सबसे पहले तो मैं इसके अंदर ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि क्या-क्या सामान हमें भेजा गया है। उसके बाद इसके बारे में और भी डिटेल में बात करेंगे।
यहाँ पे देखिए जो हमारा oscilloscope है, इस oscilloscope को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पैकिंग करके भेजा है। चलिए मैं इसको घुमा लेता हूँ और एक एक करके सभी चीज़ को मैं बाहर निकालता हूँ। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे हमें कुछ इसके अंदर टूल्स भी दिया है, जो अटैचमेंट हमें इसके साथ मिलता है वो यहाँ पे दिया गया है। तो क्या क्या दिया गया है एक बार आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो ये पावर केबल जो कि यू एस बी टू यहाँ पे डी सी जैक दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छी बात यह है कि इसके अंदर जो आपका पावर एडाप्टर दिया है इसको चलाने के लिए, तो इसको मैं रखता हूँ साइड में। और उसके साथ साथ हमें एक यहाँ पे प्रॉब भी मिल जाती है। अगर आपको कोई भी चीज़ अटैच करके मेजरमेंट करना है फिक्स करके, तो ये आप क्लिप इस्तेमाल कर सकते हो एलिगेटर क्लिप के साथ। यहाँ पे हमारा oscilloscope को लगाने के लिए हमारा जैक दिया गया है, तो इसको भी मैं रखता हूँ साइड में। और उसके बाद हमें और भी प्रॉब मिल जाती है वोल्टेज मेजरमेंट करने के लिए यहाँ पे। और इसके अंदर सभी जो चीज़ें हैं बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का है। स्क्रू ड्राइवर जैसा कुछ हमें दिया गया है यहाँ पे देखिए, जो कि स्क्रू ड्राइवर ये कहाँ पे इस्तेमाल होंगे हम बाद में देखेंगे। और उसके साथ साथ कुछ जैक और कुछ क्लिप्स भी हमें दिया गया है, ये कहाँ पे इस्तेमाल होंगे हम बाद में देखेंगे। तो इसको मैं रखता हूँ साइड में। उसके साथ हमें दो प्रॉब मिलते हैं जो कि काफ़ी अच्छा ज़बरदस्त क्वालिटी का है और वायर की क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त है। और यहाँ पे आपको जो प्रॉब मिल जाती है, प्रॉब के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो, ये देखिए क्लिप, क्लिप के साथ प्रॉब, यानी कि ये आप बहुत ही आसानी से कोई भी मेजरमेंट कर सकते हो कोई भी चीज़। और यहाँ पे आपको एक क्लिप दिया दिया है ग्राउंडिंग करने के लिए। तो ये हमारा टू Channel का oscilloscope है, इसीलिए हमें दो अलग-अलग हमें ये दिया गया है प्रॉब को। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। और यहाँ पे यूज़र गाइड मैनुअल दिया गया है कि किस तरीके से इसको मेजरमेंट करना है, किस तरीके से इसको मतलब यूज़ करना है, सभी चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ है। कितने वोल्ट तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, सभी चीज़ें यहाँ पे दिया गया है। और उसके बाद हमें यहाँ पे और एक प्रोडक्ट इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि इसका सेफ्टी के बारे में और इसका जो वार्निंग वगैरह है और सारे जो फीचर्स है उसके बारे में यहाँ पे विस्तार से दिया गया है। तो मैं इसको बाद में पढ़ूंगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारा जो फर्स्ट इम्प्रेशन कैसा है, इसको बाहर निकालने के बाद इसका लुक कैसा है आपको दिखाता हूँ। चलिए मैं इसको साइड में रख लेता हूँ। फाइनली दोस्तों हमारा oscilloscope बाहर आ चुका है और देख सकते हो पहली बार मैं इम्प्रेस हो चुका हूँ इस oscilloscope को देखने के बाद, क्योंकि इसका लुक जो है काफ़ी अच्छा है और सबसे ज़्यादा मुझे अच्छा लगा है इसका डिस्प्ले। क्रिस्टल क्लियर डिस्प्ले है, आपको जो भी सिग्नल दिखेंगे बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपको ये इसका अंदर सिग्नल देखने को मिलेंगे। और इसको कैरी करने के लिए आपको एक हैंड विद होल्डर भी दिया गया है, यानी कि इसको कैरी करके कहीं पे भी आप लेके जा सकते हो, जो कि काफ़ी बड़ा सा है। और इसके पीछे कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है, dual channel digital storage oscilloscope, bandwidth 100 megahertz, sampling rate one gigahertz per second, number of channel 2, input impedance 1 mega ohm, resolution जो डिस्प्ले का हो एट्टी इंटू चार सौ अस्सी। तो चलिए दोस्तों अब आपको इस oscilloscope का कुछ फीचर्स के बारे में आपको बता देता हूं। दोस्तों मैं आप लोगों को इस oscilloscope के बारे में बताने से पहले आपको इस एडाप्टर के बारे में कुछ आपको बता देता हूं कि इसके साथ एडाप्टर ही क्यों दिया गया है। इसके साथ पावर कॉर्ड भी तो दे सकते थे, लेकिन इसके अंदर हमें पावर एडाप्टर क्यों दिया गया है। देखिए दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे oscilloscope के अंदर इस तरीके का पावर कॉर्ड हमें देखने को मिलता है oscilloscope को पावर देने के लिए। तो उस तरीके का oscilloscope के अंदर क्या होता है कि हम लोग डायरेक्टली एसी वोल्टेज को मेजरमेंट नहीं कर सकता हूँ, उसके लिए आपको अलग से एडाप्टर या कन्वर्टर आपको लगाना पड़ेगा। अगर आप इस तरीके का प्रोब के ज़रिए डायरेक्टली आप अगर कोई भी एसी वोल्टेज को मेजरमेंट करने जाओगे तो आपका oscilloscope है वो बर्न हो जाएगा, यानी कि जल जाएगा। लेकिन इस oscilloscope के अंदर ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसको ऑपरेट करने के लिए सिर्फ हमें 5 वोल्ट की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए इस एडाप्टर को दिया गया है। तो जो पहले हमारा इस तरीके का एडाप्टर, इस तरीके का जो पावर कॉर्ड वाला हमारा oscilloscope होता है, उसमें क्या होता है कि ये जो हमारा पिन है, यानी कि जो ग्राउंडिंग का पिन है, वो हमारा अर्थिंग का पिन हमारे इस जो प्रोब का कनेक्टर है, इस कनेक्टर की जो ग्राउंडिंग पॉइंट है वो उसके साथ इंटरनली कनेक्टेड रहता है। तो जब भी अगर आप ये जो ग्राउंड है, ये ग्राउंड हमारा इसके साथ कनेक्टेड है आपस में इंटरनली, तो जब आप कोई भी ऐसे सिग्नल को मेजरमेंट करने जाओगे तो उस समय ये जल जाने का खतरा रहता है सर्किट के अंदर। तो उसी चीज़ को रिमूव करने के लिए Yeapook कंपनी ने क्या किया है कि जो पावर सेक्शन डिस्ट्रीब्यूटर सेक्शन है उसको हटा के डायरेक्टली इसको 5 वोल्ट दे के ऑपरेट करने के लिए हमें अडेप्टर दे दिया है। तो इस जगह पे आप मोबाइल का कोई भी अडेप्टर इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि इसको आपको सिर्फ और सिर्फ 5 वोल्ट देने पड़ेंगे इसको ऑपरेट करने के लिए। अगर आपके पास नॉर्मल मोबाइल फ़ोन का चार्जर है जिसके अंदर 5 वोल्ट और 1 एम्पियर या 200 मिली एम्पियर का करंट आउटपुट होता है, वोल्टेज आउटपुट होता है,
तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो इसको ऑपरेट करने के लिए। तो चलिए अब आपको बता देता हूँ इस oscilloscope के बारे में मैंने क्यों इसको ऑर्डर किया हूँ। देखिए दोस्तों, आपको पता होगा कि मैं रिपेयरिंग का काम करता हूँ और धीरे धीरे मेरा जो स्किल्स है वो मैं बढ़ाते जा रहा हूँ और L C D L E D T V के भी अलावा मैं बहुत सारी चीज़ को रिपेयर करता हूँ और प्रोजेक्ट का भी काम करता हूँ। तो इसीलिए मुझे एक अच्छा oscilloscope की ज़रूरत था जिसके अंदर प्रोटेक्शन भी हो और सब कुछ फीचर्स भी मिले। तो ये था एक रीज़न। और दूसरा रीज़न क्या था इस oscilloscope को खरीदने से पहले कि ये टू इन वन oscilloscope है। आपको यहाँ पे तीन प्रॉब दिख रहा होगा, कनेक्टर दिख रहा होगा। ये दो जो कनेक्टर है, ये दो कनेक्टर हमारा हो गया oscilloscope, यानी कि कोई भी वोल्टेज सिग्नल को मेजरमेंट करने के लिए। और ये जो हमारा कनेक्टर दिख रहे होंगे, इसके जरिए हम लोग चौदह अलग अलग सिग्नल को जनरेट करके आउटपुट ले सकता हूँ। यानी कि ये हमारा oscilloscope का भी काम करेगा और हमारा सिग्नल जनरेटर भी का भी काम करेगा। तो टू इन ऑन हमारा oscilloscope है, इसीलिए मैंने इसको ऑर्डर किया था। तो फिलहाल आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या फीचर्स और फंक्शंस है। दोस्तों मैंने इस oscilloscope को पावर दे दिया हूँ, लेकिन पावर देने के बाद भी ये ऑन नहीं हुआ है। जब तक हम इस पावर बटन को प्रेस नहीं करेंगे तो तब तक ये ऑन नहीं होगा। मान लीजिए आप काम करते करते ये लाइन भग गया या ये बंद हो गया है या आपका जो पावर है कट हो चुका है, तो ये दोबारा ऑन नहीं होगा, ये स्टैंड बाय मोड पे चला जाएगा। आपको फिर से ये पावर बटन को प्रेस करना होगा। ये सेफ्टी फीचर्स के लिए दिया गया है, तो इसका बहुत बड़ा एडवांटेज ये भी है। तो चलिए इसको ऑन करता हूँ। इसको प्रेस किया और देख सकते हो ये लोगो आ चुका है और इसका model number भी आ चुका है और इसका इंटरफेस ये देख सकते हो। दोस्तों इसका मुझे एक बात अच्छा लगा है कि इसका जो डिस्प्ले है काफ़ी क्रिस्टल क्लियर डिस्प्ले है। इस डिस्प्ले के जरिए आप सिग्नल को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से देख सकते हो, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होंगे। चारों तरफ से आपका जो विजिबिलिटी है बहुत ज़बरदस्त विजिबिलिटी है। आप किसी भी साइड से देखोगे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होंगे, आपको प्रॉपर आपको सिग्नल जो है देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके अंदर फीचर्स क्या क्या है। सबसे बड़ी जो फीचर्स है कि इसके जरिए आप 100 मेगाहर्ट्ज़ तक कोई भी सिग्नल को मेजरमेंट कर सकते हो। और यहाँ पे लिखा हुआ है मैक्सिमम आप 400 वोल्टेज आप मेजरमेंट कर सकते हो, चाहे वो डीसी वोल्टेज हो सकता है, एसी वोल्टेज हो सकता है। और जिसका रेजिस्टेंस आप वन मेगा ओम तक इसका रेजिस्टेंस आप मेजरमेंट कर सकते हो। आप 12 अलग अलग वोल्टेज और जो भी सिग्नल होंगे आप मेजरमेंट कर पाओगे इसके ज़रिए। और इसका जो सिग्नल जनरेटर ऑप्शन है इसके ज़रिए आप 14 अलग अलग सिग्नल को जनरेट कर सकते हो। देखिए अगर आप सिग्नल जनरेटर का यूज़ करोगे तो यहाँ पे एक जनरेट बटन का दिया हुआ है, जी एन लिखा हुआ है, इसको प्रेस करोगे तो क्या होगा कि ये जनरेट का ऑप्शन मिल जाएंगे। ये देखिए
और यहाँ पे आपको दिखेगा कि अभी जो है कौन कौन सा सिग्नल ये जनरेट होगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे देखिए कुछ बटन्स दिया गया है, ये नीचे प्रेस करोगे देखिए यहाँ पे ट्रायंगुलर हो गया। इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा कनेक्टर है इस कनेक्टर से ये सिग्नल आउटपुट होगा और सिग्नल का ड्यूटी साइकिल, फ्रीक्वेंसी सब कुछ आप चेंज भी कर सकते हो। उसके बाद फिर मैंने नीचे प्रेस किया, मैंने जनरेट प्रेस किया, उसके बाद देखिए आप एक एक करके गिनोगे तो सभी जो सिग्नल है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अभी जो है step signal, half signal, full signal, exponent signal, longer ten signal, जो भी चौदह अलग अलग तरीके का सिग्नल है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अगर चाहे तो आप कस्टम आपके हिसाब से भी आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हो अपना सिग्नल को। तो ये हो गया हमारा सिग्नल जनरेटर का काम। और अब हम बात कर लेते हैं oscilloscope का। देखिए यहाँ पे दो प्रॉब दिया गया है, एक और दो। तो ये जो Channel वन और Channel टू है, तो चाहे तो आप एक टाइम एक को ऑन करके रख सकते हो, दोनों को ही ऑफ करके रख सकते हो। तो इस तरीके से दोनों Channel को आप ऑपरेट कर सकते हो। और ये जो आपको नॉब दिख रहा होंगे, इस नॉब के जरिए आप अपने सिग्नल का पोजीशन जो है चेंज कर सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो। और इसके जरिए जो Channel टू का सिग्नल है इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हो। और काफ़ी स्मूथ है ये, आपको काम करने में बहुत ही मज़ा आएंगे। और अगर मान लीजिए आपका वोल्टेज है वो चेंज या कम या ज़्यादा करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो, वोल्टेज पर डिवीज़न यहाँ से चेंज कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो चलिए दोस्तों अब मैं इसके अंदर प्रॉब को लगा देता हूँ। तो हमें दो अलग अलग प्रॉब मिला था, तो मैं इस प्रॉब को यहाँ पे लगा देता हूँ। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि इसके अंदर एक फीचर्स है, फंक्शन है, जो फंक्शन यहाँ पे वन एक्स और टेन एक्स। अगर आपको 40 वोल्ट से कम सिग्नल को आपको मेजरमेंट करना है तो आपको वन एक्स पे सेट करके रखना होगा। और अगर आपको 40 वोल्ट से ज़्यादा कोई भी सिग्नल को मेजरमेंट करना है तो आपको टेन एक्स के अंदर सेट करके रखना होगा। और वन एक्स और टेन एक्स जब भी आप इसको चेंज करोगे तो यहाँ पे देखिए कॉन्फ़िगरेशन का एक बटन दिया गया है, Channel ऑन के लिए यहाँ पे और Channel टू के लिए यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होगा कि कॉन्फ़िगरेशन में आपको इस तरीके से प्रेस करना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप मेजरमेंट करते वक्त जो भी यहाँ पे सेट करोगे तो आपको यहाँ पर भी सेट करना होगा। मान लीजिए आपको 40 वोल्ट से कम कोई भी सिग्नल को मेजरमेंट करना है तो आपको सबसे पहले तो इस प्रॉब के अंदर वन एक्स को सेट करना होगा। उसके बाद आपको कॉन्फ़िगरेशन को बटन को प्रेस करके यहाँ पे चेंज कर सकते हो, one X ten X, one X ten X. यहाँ पे देखिए अभी टेन एक्स पे सिलेक्ट हुआ है और अभी यहाँ पे वन एक्स पे सिलेक्ट हुआ है। उसके बाद आपको ये देखना होगा कि आप अभी जो भी सिग्नल को मेजरमेंट करने जा रहे हो वो एसी सिग्नल होगा या डीसी सिग्नल होगा, ये भी आपको यहाँ पे सेट करना होगा। नीचे प्रेस किया और आप यहाँ पे एसी और डीसी दोनों सेट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे मैं कॉन्फ़िगरेशन में दिख गया और यहाँ पे एसी और डीसी दोनों में आप सेट कर सकते हो। और उसके बाद नीचे आपको ऑन ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेफ्ट या राइट।
तो ये हमें कोई भी छेड़खानी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पे डीसी और एसी पे, तो मैं अभी इसको डीसी पे सेट करके रखा हूँ और Channel ऑन के अंदर मैं इस प्रोब को लगा के रखा हूँ। तो Channel टू को मैं बंद कर देता हूँ। तो Channel टू को मैं बंद कर दिया और Channel ऑन के अंदर अभी मैं आपको एक बैटरी का वोल्टेज को मेजरमेंट करके दिखाता हूँ। ये रहा दोस्तों हमारा बैटरी। इस बैटरी को हम अब मेजरमेंट करके दिखाता हूँ आपको किस तरीके से मेजरमेंट करना है। सबसे पहले तो हमारा जो ग्राउंड है, ग्राउंड को आपको लगा देना है ग्राउंड पे, और उसके बाद हमारा ये प्रोब देखिए, इसको आपको लगा देना है यहाँ पे। अभी देखिए हमारा डीसी वोल्ट यहाँ पे दिख रहा है। तो अभी आपको क्या करना होगा, ऑटो पे मैं यहाँ पे प्रेस कर देता हूँ। ऑटो पे मैंने ऑटो पे प्रेस किया, देखिए अब आपको यहाँ पे Channel ऑन पे सब कुछ आपको देखने को मिलेंगे। एक बात देखिए यहाँ पे वोल्टेज दिखा रहा है 9.50 वोल्ट। चलिए एक बार आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ वोल्टेज मेजरमेंट करने का। यहाँ पे देखिए 9.45 आपको अभी दिखा रहा है, 9.45। ये डीसी वोल्टेज है, इसलिए आपको इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं देखने को मिल रहा है। तो एक बार मैं आपको प्रॉब को हटा के दिखाता हूँ। प्रॉब इसको मैं हटाया, अभी देखिए जीरो वोल्टेज हो चुका है। और मैं फिर से इसको लगा रहा हूँ और आप डिस्प्ले पे देखिए यहाँ पे 9.45 वोल्ट आ चुका है। चलिए दोस्तों अब आपको कुछ सिग्नल्स को मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ इस oscilloscope के ज़रिए। तो जैसे ही मैं यहाँ पे टच कर रहा हूँ, देखिए कुछ चेंजेस आपको देखने को मिल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, इसके अंदर जो सिग्नल जनरेटिंग का फंक्शन है उसके ज़रिए मैं कुछ सिग्नल को आपको मेजरमेंट करके दिखाता हूँ। इसलिए आपको ये जो दो प्रोब आपको मिल रहा है, तो मैं इसे को ग्राउंड के ग्राउंड के साथ कनेक्शन कर दूंगा, क्योंकि इसका इंटरनली ग्राउंड के ग्राउंड के साथ कनेक्शन है तो मैं अभी नहीं करने वाला हूँ। तो अब क्या करूँगा मैं, इसका जो पॉजिटिव साइड है, साइड है मैं इसको यहाँ पे अटैचमेंट कर दूंगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हो कि हमारे डिस्प्ले पे कुछ सिग्नल्स आ चुका है। तो इसको सही करने के लिए आप सिंपली एक ही बटन प्रेस कर सकते हो। यहाँ पे देखिए ऑटो का बटन है, तो मैं इसको ऑटो में प्रेस कर दूंगा। और जैसे ही मैंने ऑटो का प्रेस किया, देखिए यहाँ पे अभी स्क्वायर सिग्नल आ रहा है, यानी कि इसका अभी जो है क्लॉक सिग्नल हमें मिल रहा है। तो अभी जो है इस सिग्नल को अगर हम चेंज करेंगे तो आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हो, इसका सभी जो वोल्टेज जो है मेजरमेंट कर सकते हो आप, इसका जो पीक पॉइंट सभी जो वोल्टेजेस है वो सब कुछ आप चेक कर सकते हो। आप चाहे तो इसको यहाँ पे भी लगा सकते हो, ये जो हमारा ग्राउंड का सिग्नल है इसको यहाँ पे भी लगा सकते हो। देखिए हमारा ये स्क्वायर सिग्नल आपको दिख रहा है। अगर आपको इस सिग्नल को चेंज करना है, सिंपली हम जाएंगे जनरेशन पर, उसके बाद इस सिग्नल को हम चेक करेंगे। देखिए अभी ये ट्रायंगुलर सिग्नल जो है आ चुका है। इसी प्रकार के दोस्तों अगर आपके सर्किट के अंदर कोई अलग-अलग सिग्नल है और उस सिग्नल को आप मेजरमेंट करना चाहते हो तो आप बहुत ही आसानी से इस तरीके से आप जो है मेजरमेंट कर सकते हो। चलिए देखिए अभी ये Short wood one, short wood two, इस तरीके से आप सभी जो सिग्नल्स है आप अपने हिसाब से मेजरमेंट कर सकते हो। देखिए हाफ ड्यूटी साइकिल है, उसके ये फुल जो है ड्यूटी साइकिल है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मेजरमेंट आप कर सकते हो अपने हिसाब से। अब जो भी सिग्नल मेजरमेंट करना चाहते हो सब कुछ आप यहाँ पे मेजरमेंट कर सकते हो। देखिए ये ये अलग-अलग सभी जो सिग्नल है यहाँ पे आप इसका विड्थ भी बढ़ा सकते हो। देखिए इस तरीके से। तो अब अगर आपको एलबीडी सिग्नल कनेक्शन मेजरमेंट करना है वो भी आप इसके ज़रिए मेजरमेंट कर सकते हो। या आपका जो बायोस प्रोग्रामर आईसी है उस आईसी से आपका डेटा जो निकल रहा है कि नहीं, ये भी आप इसको चेक कर पाओगे बहुत ही आसानी से। और दोस्तों आप बता देता हूँ कि ये मैं कितने रुपीस में परचेज़ किया हूँ और कहाँ से परचेज़ किया हूँ। दोस्तों ये जो oscilloscope है ये मैंने बैंगुड से परचेज़ किया हूँ, जो कि तेरह हज़ार तीन सौ के समथिंग इसका प्राइस है और डिलीवरी चार्ज और शिपिंग चार्ज लेके टोटल चौदह हज़ार पड़ गया है इसका प्राइस। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अभी ये oscilloscope मत खरीदीजिएगा, क्योंकि ये बिल्कुल नया मार्केट में आया है oscilloscope, ये ब्रांड पहले नहीं था। और लगभग मैंने यूट्यूब पे देखा सर्च करके कि एक भी इस कंपनी का जो है रिव्यू नहीं किया हुआ है। तो जब तक इसका जो रिजल्ट सही नहीं आ जाता है तब तक इसको मत लीजिएगा। मैं इसको आज से ही टेस्ट करूंगा और देखूंगा इसका परफॉर्मेंस कैसा है। उसके बाद आपको एक महीना बाद और एक वीडियो बना के आपको बताऊंगा कि ये oscilloscope आपको लेना चाहिए या नहीं, क्योंकि दोस्तों ये चौदह हज़ार रुपये से बहुत सारे लोगों के पास है, बहुत ज़्यादा होता है। तो उसको अगर इसको लेना है तो उसका पैसा बर्बाद ना हो, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ ताकि आपका जो पैसा है बर्बाद ना हो। तो दोस्तों I think आपको ये वीडियो पसंद आया है। दोस्तों अगर आप इसी तरीके का रिव्यू वीडियो आप देखना चाहते हो आगे आने वालों दिनों में बहुत सारे अलग-अलग टूल्स का, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और आप किस टूल्स का रिव्यू देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके बताइए। तो हम फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.